कि अलो फ्रेंद्स कैसे हों सब रोज की तरह आज भी में आप लोग ट्रेडिंग से निकले हैं कि आज भी जो स्टक काल दिया था आज भी प्राफिट जी आप लोगों ने आजा करते हैं कि आप लोग ब्रॉपिट ले पाया हैं और मार्टेट तो देते हैं सब को लेकिन सब ले नहीं पाते। तो पहले मेरा खाग इंदी के लिए मा की चाहता हूं। और ये चैनल कंप्लिटली विगनर्स लोग के लिए है। जो लोग विगनर्स है, उनहीं लोग के लिए ये चैनल बढ़ाया है। और स्टॉक ढूनने पोजिशनी ना हो इसे लिए हम स्टॉक ढून के देते हैं और उसके साथ लेडल भी निखाल के दे देते हैं ताकि उन लोगो प्रॉफिट आ जाए तो जो लोग एक्सपार्ट है उन लोगे ये चैनल में ये ख्रिपया हों लोग ये वीडियो मत और प्राइटस्टिक पॉर का जो चार स्टॉक हम यूट्यूब में डालते हैं अवाद उससे ज्यादा स्टॉक हम लोगों को मिलता है तो हम टेलिग्रम में वो डाल देते हैं टेलिग्रम लिंक का डेस्किप्शन में दिया हुआ है टेलिग्रम लिंक तो ख्रिपया उस लि और वेस्टेशच दो क्यान याई है ऐसरी आप लूगों को दोस्टेश्टों भी जानकारी दे मिधिये कि यह जो स्टॉप हम लोग देते हैं इसमें प्रमाइट जाते हैं अगर किसी को जो नया है किसी को अगर साउख हो तो वो लोग क्रिपया पिछले जो वीडियर देखके बैक्टेस्पिक कर सकते हैं तो चलिए काल 1st February मतलब सटाटे हैं मार्केट बंद होता है लेकिन बाजेट के लिए काल स्पेसली खुलेगा मार्केट तो चलिए इसका जानक साइट से मिलेगा तो इसमें भी लिखा हुआ आडा है यह देखिए कारेंट ट्रेडिंग डेट 31st January 2020 और यह देखिए नेक्स्ट ट्रेडिंग डेट 1st February 2020 मतलब काल भी खुलाड़ाएगा आज ए नर्मल टाइमिंग तो काल हम ट्रेड नहीं करेंगे कि काल व्लाड़िटी के हिसाब से हम साइट कोंट्रोल ना कर पाएं तो जो लोग बिंगनर से उनलोगों को ही रिक्वेस्ट है कि काल ट्रेड मुँच करिए फिर भी हम स्टॉप देंगे जो की आप लोग सिफ वाच करिये यह मेरा आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि जो प्रोफिट अब लोगों ने इतने दिनों से कमाया है वो काल एकी रिंग में गवाना मक्त ठीक है यह मेरा पर्समाली रिक्वेस्ट है तो चलिए पहले काल जो स्टॉक दिया था और कूल स्टॉक का पार्पोमेंस देख ले थे उसके बाद काल के लिए हम स्टॉक निकल के राके हैं जो हमारा टीम ने दिया है तो वो ही हम देख लेंगे किस लेवल पर भाई या सेर्व ठीक है तो चलिए पहले स्टॉक था आधानी एंटरप्राइस का आधानी एंटरप्राइस का 233.5 के उपर भाई था 233.5 यहां पर स्टॉक गया और चोटा सा प्रोफित मतलब एक रूपया प्रोफित देखे तुरंत मीचे आ रहा है लेकिन दिनबर साइट व्यूट थैंग है तो तो हम इसमें जो कर सकते हैं, वो स्टॉप्रस को ट्रेल कर सकते हैं, जो की हमारा डूल्स के मताविक है, टॉफिट आने से ही हम लोग स्टॉप्रस को एंट्री पाइज में डाल देंगे, ताकि सिर्फ बोकरजी जाए और प्रैसा ना जाए, मतलब में कैपिटल आपका स्लोप डेशित रहे ठाए, ठाँ है, और सेल्स है, जो 2 28 के नीचे था, तो 2 28, हार्ण लगभग यहां पॉर्ट यह जो यह जो लास्ट केंडल का पहना कंडल है इसमें तो ट्रेड बनेगा ही नहीं, ठाए लेना ले नहीं नहीं देंगे आपको, ठीक, तो इसमें एक पॉइंट दे के चला गया, तो इसमें no loss, no profit, जुन कह सकते हैं हम, और second जो stop था, वो था oil, मतलब, oil India Limited, तो इसमें हम भरपुर लाब उठाएंगे, साथ आप लोगो भी इसमें भरपुर लाब उठाएंगे, तो यह जो sales side, पहले बात है कि upside तो गया नहीं, मतलब 145.50 के उपर गया नहीं, तो bind side नहीं activate हुआ, और sales side अक्टिवेट हो गया, 136 के नीचे, 136 लगभ, लगभ, यहां पर, यहां से आपको, कितना profit मिला देखिए, तीन पॉइंट हम दिया था, और आप लोगों को मिला है 8 पॉइंट, जो ले सकते हैं लेगे, नहीं तो तीन पॉइंट में निकाज़े नहीं बैदार है, क्योंकि लालज इसमें मत करिये था, यह भी एक rules के मुताबिकी है, ठीक है, तो चलिए, फिर नहीं गया है, और 1489, 1489, यह भी थोड़ा बहुत आया, नीचे, मतलब, देखते हैं, कहां, 1489, लगवक, कितना profit दिया, लगवक सारे 6 पॉइंट दिया है, तो इसमें हम मान के चलते हैं, कि 9 पॉइंट में की, stop loss enterprise में डाल देंगे हम लोग, तो चलिए, इसमें profit नहीं हुआ, ठीक है, loss नहीं हुआ, थोड़ा बहुत आया है, लेकिन उसके पाद यह उपस्ति भाग गया है, ठीक है, तो इसके बाद था, macdwell, मतलब, united spirit, इसमें भी हरकूर लाग उठाया, आप लोगोंने, जैसा हम भी उठाया है, तो इसका 646 के उपर बाइंग था, गया नहीं, ठीक है, और 629 के नीचे, सेल था, हम थोड़ा पहरे लिया था, मतलब, रिस्क था, तो रिस्क उठाके हम लिया था, ठीक है, अब लोगों को शेव साइट में दिया था, 629, 629 लगवर, यहां से, आप लोगों को प्रोफिट आया है, मतलब, कितना पॉइंट दिया था, बाड़ा पॉइंट, और आप लोगों को मिला है, बाड़ा पॉइंट, एक्जैक्ली बाड़ा पॉइंट आया है, ठीक है, यह मतलब, इसमें भी आप लोगों को प्रोफिट च यहां तक की वाइल में 130 रुप्या के स्टॉक में 8 पॉइंट मिल जागा भी छोड़ी बात नहीं है तो ऐसे ही हम लोग स्टॉक निकल के देते हैं आप लोगों के लिए कि आप तो आते हैं सरय के लिए देख मैं बुल रहा हुआ को क्या है करिया ओर सिर्र देखर देखते रहे हैंजिए स्टॉक कैसे काम कर रहा है और चकाल काonce पंगर दो काया है प्रॉडव स्टॉक चुना है पहलो आप करेंदे राख़ने स्टॉक में लिए बाइंग लेवल एक्टिवेट होगा इसमें 178 के उपर और स्टॉप लोस आएगा 1.3 और टार्गेट आएगा चाड़ो के और सेल साइट एक्टिवेट होगा अगर ये स्टॉप 171 के निचे प्लोसिंग दे तो ठीक है और दूसरा जो स्टॉप है ओ है एच्टिवसी बैंक है एच्टिवसी बैंक का वाइंग लेवल आएगा अगर ये स्टॉप 1242 के उपर टोजिंग दे तो और इसका स्टॉप लोस आएगा 8 रुप ये और टार्गेट आएगा 16 रुप ये मैं टार्गेट छोटा किया लेकिन ये साइट बड़ा भी हो सकता है हाद के निचे के साइट एक्टिवेट होगा अगर वान टू डावल वान के निचे अगर क्लोजिंग दे तो ठीक है और थार्ड स्टॉप है टीएस मोटर्स में बाइंग आएगा 477 के ऊपर और इसका स्टॉप लॉस आएगा 3 रुप ये और टार्गेट आएगा 6 रुप ये जिसका सेल सेट एक्टिवेट होना चाहिए है 452 के निचे आने के बाद मतलब क्लोजिंग होने के बाद आप लोग जानते ही है साइड और चौथा जो स्टॉप था वह है महिंद्रा महिंद्रा और महिंद्रा मफा इमने में में बाइन आएगा आप लोगों को 591 के उपर और स्टॉप लोस आएगा 3.5 और टार्गेट आएगा दस रुप ये और सेल साइड एक्टिवेट होला 563 के निचे मैं भी कहता हूं एक वार और के काल ट्रेड महुत करिए सिफ वाज कीजिए ये चार्ट स्टॉप और टेलिग्राम में और भी स्टॉप डाला हुआ मिलेगा आप लोगों वही अब लोग टेस्ट करिए काल टेस्ट का दीम है टेस्ट करिए और मार्केट कैसा विएप करता है वह एक्सपेरियंस की लिए इसी में सब का खला है ठीक है तो चलिए आज इतना है मिलते है अगले वीडियो में तब तक के लिए धन्ना बात रहें